हाँ तो दोस्तों, पॉलिसी बाजार की जो पेरेंट कंपनी है पीबी फिनटेक, उसके Q3 के नंबर्स आ चुके हैं, तो उसी के बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे और जानेंगे कि आपको पीबी फिनटेक के अंदर इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं। चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए, जो रेवेन्यू का नंबर है वो पिछले क्वार्टर के कंपैरिजन में 31 परसेंटेज से बढ़ा है और ये नंबर आया है 367 करोड़ पे। लेकिन यहाँ पे जो लॉस का नंबर है वो हमें 94 करोड़ से बढ़ता हुआ नजर आ रहा है, क्योंकि ये नंबर 298 करोड़ पे आया है, जबकि पिछले क्वार्टर में ये नंबर 204 करोड़ पे था। तो इसके बारे में भी हम बात करेंगे, उससे पहले हम ईयर ऑन ईयर बेसिस के नंबर की बात कर लेते हैं। तो देखिए, ये रेवेन्यू का नंबर 73 परसेंटेज से बढ़ा है, यानी कि ऑलमोस्ट ये नंबर हमें ईयर ऑन ईयर बेसिस पे डबल होता हुआ नजर आ रहा है। लेकिन जो लॉस का नंबर है वो हमें यहाँ पे 279 करोड़ से ईयर ऑन ईयर बेसिस पे बढ़ता हुआ नजर आ रहा है और ये नंबर आया है 298 करोड़ पे। तो देखिए, यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो अराउंड 600 करोड़ का जो कंपनी का एक्सपेंस है वो सिर्फ एम्प्लॉयज को सैलरी देने और उसके अलावा जो उनका एडवर्टीजिंग एक्सपेंस है लगभग 600 करोड़ का एक्सपेंस हमें वहीं पे नजर आता है। तो जैसे जैसे ये जो कंपनी के रेवेन्यू के नंबर्स हैं उसके ऊपर जाएंगे तो डेफिनेटली ये कंपनी प्रॉफिटेबल हो जाएगी। और आपने देखा होगा कि जो पूरी IT industry है यहाँ पर जो एम्प्लॉयज की सैलरी है तो उसकी वजह से काफ़ी कंपनीज के ऊपर फर्क पड़ा और काफ़ी जो IT companies हैं वहाँ पर भी हमें ये फर्क पड़ता हुआ नजर आ रहा है। तो ये जो लॉस का नंबर ये भले ही हमें देखने को मिल रहा है, लेकिन हमें रेवेन्यू के नंबर के ऊपर यहाँ पे फोकस करना चाहिए। अब अगर हम देखेंगे ऑलरेडी ये स्टॉक आज पाँच परसेंट नीचे था। अगर हम ऑल टाइम हाई देखेंगे तो 1470 का इसका ऑल टाइम हाई है, तो वहां से ऑलरेडी ये 30 टू 35 परसेंट ये स्टॉक गिर चुका है। तो देखिए, डेफिनेटली मार्केट तो ये देखेगा अभी शॉर्ट टर्म में कि जो लॉस का नंबर है वो यहाँ पे बढ़ा है, तो डेफिनेटली 10 से 15 परसेंट के करेक्शन के लिए आपने यहाँ पे रेडी रहना चाहिए एज ए शेयर होल्डर। लेकिन लॉन्ग टर्म के लिए अगर आप बिलीव करते हैं कि पॉलिसी बाजार और इनका जो पैसा बाजार डॉट कॉम है तो वहाँ पे लोग का जो इनका जो इंश्योरेंस पॉलिसीज है वो यहाँ पे ज़्यादा लोग लेंगे और पैसा बाजार से ज़्यादा लोन ये दे पाएंगे, तो डेफिनेटली आने वाले टाइम पे प्रॉफिटेबल होंगे। तो वही सोच के आपने यहाँ पे इन्वेस्ट करना चाहिए। तो दोस्तों, मैं होप करता हूँ कि पॉलिसी बाजार की पेरेंट कंपनी पीबी फिनटेक के Q3 के नंबर के बारे में आपको सब कुछ पता चल गया होगा। अगर आपकी कोई भी क्वेरीज है तो आप कमेंट कीजिए, मैं ज़रूर आपके कमेंट पर रिप्लाई करूंगा। ओके दोस्तों, thank you, have a nice day.